हेलो, आप देख रहे हैं बर्मा टेक्निकल चैनल। ये वीडियो मैं लाया हूँ 4000 वाट 220 वोल्ट AC voltage regulator, जो Motor Controller है। ये मोटर को कंट्रोल करने वाला एक वोल्ट रेगुलेटर है, आर वोल्टेज रेगुलेटर है, जहां इलेक्ट्रिक मोटर स्पीड को इससे कंट्रोल किया जाता है। इधर dimmer है तो इस dimmer का यूज करना है मोटर को स्पीड कंट्रोल करने के लिए। तो काफ़ी कुछ आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। साथ में इसके इन साइड में देखेंगे हुआ, यहाँ से इस तरह से आप करेंगे तो ये हाई हो जाएगा। और यहाँ काफ़ी कुछ फीचर यहाँ देखने को मिल जाएगा। एसी जहाँ पर लाइन इसमें देना है, यहाँ पर न्यूट्रल वायर का connection करेंगे, अर्थ का connection, साथ में पॉजिटिव और नेगेटिव का connection यहाँ है, ये प्लस भी एडजस्ट है। तो इस तरह से इसे एडजस्ट किया जाता है जहाँ पर हाई या फिर लो करके। और साथ में इसका जो हेड सिंक लगा हुआ है वो एल्युमिनियम का ये दिया हुआ है। ये ऊपर से इसका कवरिंग है जहाँ पर छोटे-छोटे हॉल इसमें किया हुआ है इसके हीटिंग को बाहर निकलने के लिए। और यहाँ जो स्क्रू दिया हुआ है तो इसे मैं आपको खोल करके यहाँ दिखाऊंगा। तो सबसे पहले ये स्क्रू को यहाँ से मैं खोल लूँगा इसके इन साइड को देखने के लिए इसमें क्या-क्या कंपोनेंट का यूज किया हुआ है वो आप इस वीडियो में देखेंगे। तो इस तरह से मैं इसके connection को यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। तो ये लॉक किया हुआ रहता है, ये को मिलेगा कि ये इस तरह से दोनों में अटैच हो जाता है और ये अच्छे से लॉक भी हो जाता है। तो देख सकते हैं काफ़ी कुछ इसमें देखने को मिल जाएगा कि एक ट्रांजिस्टर का यूज किया गया है, B T A four one six zero zero B है, seven A P six one R G, और साथ में नीचे इसका कुछ डिजिट जो है वो है S A five zero seven, ये आर सी करके है। तो इस तरह से इसका ट्रांजिस्टर का यूज किया गया है, साथ में एक फ्यूज का यूज किया गया है। तो ये फ्यूज को भी मैं निकाल करके आपको दिखा देख सकते हैं। ये 10 एम्पियर 250 वोल्ट का एक फ्यूज का यूज किया गया है। साथ में काफ़ी कुछ यहाँ कंपोनेंट आपको देखने को मिल जाएगा जिस तरह से इसका है। अब देख सकते हैं इसका सोल्डर वगैरह भी काफ़ी अच्छे तरीके से किया गया है। यहाँ पर आपको यहाँ जो आप देख रहे हैं ब्रिज रेक्टिफायर है, जहाँ पॉजिटिव और नेगेटिव connection वो रजिस्टर देखने को मिलेगा और साथ में यहाँ पर भी रजिस्टर है, ये पीएफ हो जाता है। काफ़ी कुछ कंपोनेंट यहाँ देखने को आपको मिल जाएगा। इसके बैक साइड में किस तरह सकते हैं। और ये जो देख रहे हैं जहाँ पर रोटेट किया जाता है, ये 2 वाट 500 के का यहाँ लगा हुआ है, 500 के का दो टू वाट का यहाँ पर लगाया गया है, जिसमें पोटेंशियोमीटर का यूज किया गया है जो आपका लो और हाई करने के लिए ये यूज किया गया है। ये मेनली रूप से आपका काम करता है और इसमें काफ़ी अच्छा बड़ा हेट सिंक का यूज किया गया है। अगर लोड पड़े तो ये हेट सिंक जो है इसे कूल करके बचाता है इस ट्रांजिस्टर को, जो जल्द ख़राब नहीं होता है। ये कि इस तरह से यहाँ connection करने को दिया है। तो अब देख सकते हैं इस साइड में एक नोब लगा हुआ है, तो मैं इस नोब को हटा लूँगा और इस ये जो देख रहे हैं इसे भी मैं खोल करके इसकी इन साइड को दिखाऊंगा।
तो अब देखिए मैं यहाँ पर इसके जो टाइट किया हुआ है इसे मैं इस तरह से यहाँ से खोल लूँगा, थोड़ा सा स्लिप करना होगा। ये देखें बिल्कुल इस तरह से करके यहाँ अच्छी तरीके से खोल लिया जाता है। और इसे इन साइड में देखेंगे हम तो ये देखें आसानी से ये आपका निकल जाएगा। इस साइड में ये हेटसिंक का लिए इसका यूज किया गया है। और ये देख सकते हैं ये पोटेंशियोमीटर काफ़ी अच्छी तरीके से ये सेट किया गया है, जहाँ पर थ्री connection यहाँ देखने को मिल जाएगा। और ये देखें ये जहाँ पर कनेक्टर है तो काफ़ी कुछ इसमें आपको देखने को मिलेगा कि अब देखें यहाँ पर भी जो है वो काफ़ी अच्छे से connection किया गया है। तो ब्रिज रेक्टिफायर का connection जो है वो ऊपर से ही, ये नहीं कि सारा प्रिंट यहाँ से connection है। अब देख सकते हैं ब्रिज रेक्टिफायर का connection जो है वो बिल्कुल ही यहाँ पर आपको यहाँ देखने को मिलेगा कि रजिस्टर से एक एक connection को दिया गया है और ये दोनों जो है वो इस तरह से connection बना हुआ है ताकि ये दोनों में कनेक्ट हो जा रहा है, जहाँ पॉजिटिव का connection और यही यहाँ से आ जाता है। अब देखेंगे क्या इसके डिटेल के connection को, जैसे ही लाइन को यहाँ पर से इन किया जाता है तो ये डायरेक्ट ये देखें ये आपका आउटपुट में connection हो चुका है। और एक जो वन टू थ्री फोर जो बना हुआ है ये connection देख सकते हैं, ये आपस में शॉर्ट किया हुआ है और इसके ऊपर सोल्डर कर दिया गया है ताकि ये connection जो है वो ये प्रिंट यहाँ से ना जल करके अलग हो। इसलिए अब देखें ये जो connection है, ये जो connection है, यही दो connection जो है वो आपस में सिर्फ रेगुलेटर का वर्क करेगा यहाँ पर रहेगा। तो यहाँ आप connection देख सकते हैं, ये वर्क भी करेगा जब testing करने के लिए दोनों का connection आप लोड दे करके करेंगे तो फिर ये वर्क करता है। अब देख रहे हैं कि यहाँ से connection जाने के बाद यहाँ आपको connection देखने को मिल जाएगा कि ये यहाँ पर लाइन इन हो चुका है, इसमें ये यहाँ से गया है। तो ठीक इस तरह से यहाँ भी connection आपको देखने को मिलेगा कि एक साइड में इस साइड से भी ब्रिज रेक्टिफायर का connection बन चुका है और जैसे ही ये पोटेंशियोमीटर को रोटेट करते हैं उस तरह से ये जो connection है वो कंप्लीट बनता है। और यहाँ पर काफ़ी कुछ इस तरह से पॉजिटिव नेगेटिव का connection आने के बाद फिर ये इस तरह से जाता है जहाँ मिडिल में हो जाता है इसका और इस साइड से connection ये जो है यहाँ पर एक छोटे से रजिस्टर का यूज किया गया है बैक साइड से connection करने के बाद। और ये देखें अब ये यहाँ पर आ जाता है जो ट्रांजिस्टर का connection है और ये ट्रांजिस्टर से इस साइड में इन लाइन को ले लेता है इस ट्रांजिस्टर की हेल्प से। अब यहाँ पर भी जो देख रहे हैं connection जो किया गया है तो यहाँ 10 एम्पियर का फ्यूज का यूज किया गया है जो मिडिल से होकर के और यहाँ ट्रांजिस्टर का जो मिडिल पॉइंट है उससे connection को आउटपुट किया गया है। तो ये दोनों से ही ये रोटेट होता है। और ये जो देख रहे हैं ये आपका ट्रांजिस्टर का एक साइड है, जहाँ पर इसमें होता क्या है कि एक बेस कलेक्टर एमीटर का यूज है। यहाँ इस ट्रांजिस्टर में इसी तरह से आपको देखने को मिलेगा कि बेस एमीटर कलेक्टर का, तो इस तरह से connection बनाया गया है जिससे यहाँ पर सारा connection हो जाता है। और यहाँ से एक छोटे से डीपी का यहाँ देखें यूज किया गया है, जिससे ये करंट ये बाईपास होता है ये ट्रांजिस्टर में और ये रेगुलेटर का काम कर देता है, जहाँ पर हम जैसे ही ये पोटेंशियोमीटर को रोटेट करते हैं ये अच्छी तरह से वर्क करता है। तो ये काफ़ी कुछ इसमें आपको देखने को मिला। और यहाँ जो आप देख रहे हैं एक connection लगा हुआ पीएफ को, तो ये पीएफ यहाँ पर भी लगा दिया गया है, साथ में ये आपका डीपी किया गया है, तो इसका भी connection जो देख रहे हैं इस तरह से दिया गया। तो अब देखें ये बिल्कुल अच्छी तरह से मैं यहाँ सेट कर लिया हूँ। और अब मैं इसमें इसका जो फ्यूज है इसे भी यहाँ पर सेट कर दूंगा। पर ये जो फ्यूज देख रहे हैं दस एम्पियर से ज़्यादा जब होगा तो ये फ्यूज ब्रेक हो जाएगा। मेनली जो भी लोड रहेगा वो सिर्फ इस ट्रांजिस्टर पर ही लोड रहेगा, यही वर्क करेगा। और इसी को जो पोटेंशियोमीटर देख रहे हैं इसी के हेल्प से ही ये वर्क करेगा। तो इस तरह से इसके नॉब को भी मैं लगा दिया और अब मैं इसके क्लिप को भी इस तरह से सेट कर दूंगा। तो ये देखें बिल्कुल अच्छी तरीके से ये सेट भी हो जाएगा, सिर्फ इस तरह से बैठा करके ज़रा सा इसको पुश करना रहता है। तो अब देखें कि ये बिल्कुल अच्छी तरह से मैं सेट कर लिया। देखा आपने कि कैसे मैंने इसके इन साइड को दिखाया, क्या-क्या इसमें पार्ट का यूज किया गया है। वो वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दें। वीडियो देखने के लिए।